आपकी लाइफ की हर प्रॉब्लम का सुल्यूशन लेकर बताने आपके पूरे दिन का हाल साथी साथ लेकर कुछ स्पेशल टिप्स मैं आपकी लाइफ कोच नूमरल ओजिस्ट आपकी मेंटॉर वास्तुगुरु मान्या एक बार फिर हाजिर हूँ एक नए एपिसोड के साथ क्यावन पीम तक वहीं आज का जो अभीजीत मुहुरत है वहां है बारा बच के पांच पीम से लेकर बारा बच के उन्तालिस पीम अब हम जानेंके आज के दिन का हाल तो आईए शुरूआत करते हैं मेश राशी के साथ तो मेश राशी वालों के लिए आज का जो दिन है वहां आपके लिए बहुत ही फाइदेमन साबित होगा किसी काम को पूरा करने में आपको जो है दोस्तों की मदद मिलेगी घर के बाहर जाते समय गनेश जी का ध्यान ज़रूर करें लखी रंग आपके लिए रहेगा पीला और लखी नमर रहेगा एक आईए बात करते हैं व्रिश्वराशी की व्रिश्वराशी वालों के लिए आज का जो दिन है वह बहुत ही अच्छा रहने माला है आपको अचानक धनलाब होने के चांसिस बनेंगे आपके किसी महत्वपून काम में बदलाब भी आ सकता है किसमत का आपका साथ देगी आपको आज गंगा जल पानी में डाल कर उससे नहाना खेगी लकी रंग रहेगा हरा, लकी नमबर रहेगा ती आए बात करते हैं मिथुन राशी की तो मिथुन राशी वालों के लिए आज का जो दिन है वैं आपको सुकून देने वाला दिन है इन राशी के लोगों को आर्थिक स्थिती जो है उनकी अच्छी बन बनती रहेगी साथ ही पहले लिए हुए कोई भी लोन आप उसको उतार पाएंगे आपको आज मास मचली ना खाएं आप नौन विश ना खाएं वह आपके लिए बहुत ही बहतर रहेगा लगी रंग रहेगा ब्लू लगी नंबर रहेगा पांच करक राशी वालों के लिए आपका मन आज जो है कुछ अशांत रहने वाला है आप ज़्यदा से ज़्यदा समय अपने परिवार वालों के साथ ही बिताएंगे आपको तिल का दान आज जरूर करना चाहिए यह लगी कलर आपके लिए रहेगा गुर्डन लखी नमबर रहेगा तो यह बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए आज का जो दिन है वह आपके लिए बहुत ही सामाने रहने वाला है कुछ जिम्वेदारियां आपको सौफी जा सकती हैं आपको आज पेड लगाने हैं जितने हो सके आज पेड लगाएं लखी रंग रहेगा पीच लखी सोचे हुए जित्रे भी काम है वह पूरे हो जाएंगे जो काम पहले से पेंडिंग चल रहे थे आज पूरे होने के पूरे योग बन रहे हैं आज मन मुताबिक आगर आप काम करेंगे तो आपके सभी काम पूरे होंगे आप गाएं को हरा चारा आज के दिन जरूर आले आप होने वाला है अपनी काभिलियत के दम पर अच्छे लोगों के साथ संबंदों को आप मजबूत कर पाएंगे आप आपको आज के दिन शिवजी जी के उपर जाकर जल जड़ाना है उनके शिवलिंग के उपर जल चड़ाना है लगी रंग आपके लिए गुलाबी लगी नम रह तेंशन से दूर रहकर मित्रों के साथ कुछ ताइम अच्छे से स्पेंड कर सकेंगे आज निकलने से पहले घर में से दही और चीनी खाकर निकले आपके लिए लगी रहेगा लगी रंग रहेगा सिल्वर लगी कलर रहेगा लगी नंबर रहेगा एक अब आई बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए आज आपका जो मन है वो वर्क में अधिक लगेगा काम में अपने आपको जूझे हुए रहेंगे इस राशी के जो स्टुडेंट्स हैं उनका आज का दिन अनुकूल रहने वाला है आपको आज बुंदी बातनी चाहिए आज आपके बुंदी का प्रसाद जरूर लगाना चाहिए लगी रंग आपके लिए रहेगा सफेद लगी नंबर रहेगा तीन आई जानते हैं मकर राशी का हाल तो मकर राशी वालों के लिए आज किसमत आपके साथ रहेगी नए काम की शुरुआत से जो है भविश्य में आपको बड़ा फाइदा होने वाला है विजनस में रुका हुआ जो पैसा है वह आज आपको वापिस आता हुआ दिखेगा आज के दिन आप लक्षमी जी की पूजा जरूर करें लगी रंग रहेगा काला लगी नंबर रहेगा तो आए जानते हैं hypraszam के लिए दिन कैसा रहने वाला है कुम्म्राशी वालों के लिए आज का जो दिन है थीक ठाक रहेगा पिछले दिनों आप डा आपने जितनी भी कड़ी मेहनत करी है उसका रिजल्ट आपको इस हफ्ते दिखने को मिलेगा, आपको नजर आने लगेगा, जरूरत मंदों के को कपड़े दान जरूर करें, सही काम पूरे होने लगेंगे, लखी रंग रहेगा लाल, लखी नंबर रहेगा पांच, आएगे बात करते हैं मीन राशी के लिए आज का जो दिन है, वे आपके लिए सामाने रहने वाला है, परिवार से जुड़े कोई भी बड़ा फैसला आप ले सकते हैं, आज गुड और चावल आप दान करें, आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, लखी रंग रहेगा ग्रे, लखी नंबर रहेगा आठ, हम फिर मिलेंगे ऐसे ही और एपिसोड में जिसमें हम धेर सारी बाते करेंगे, इंट्रेस्टिंग बाते करेंगे, आपके लखी नंबर, लखी कलर्स और आपके दिन की राशिव के हिसाब से, आपके लिए क्या अच्छा रहेगा इस बारे में, तब तक लिए अपनों का ख्य यहाल रखें और बने रहें फैमली गुरू पर नमस्कार